I think यार ये मेरे चैनल की अभी तक मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो होगी। एक तरफ है vivo V30, दूसरी तरफ है Samsung Galaxy S21 FE Snapdragon triple eight वाला एडिशन। दोनों की प्राइसिंग अगर आप देखोगे फिलहाल थर्टी थाउजेंड रुपीज के अराउंड मिल जाएगी। सबसे बड़ा क्वेश्चन निकल के आता है, क्या ये सैमसंग का जो कि फ्लैगशिप डिवाइस है लेकिन दो साल पुराना, क्या इसको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, और इस टाइम पे रिसेंटली लॉन्च vivo V30 के सामने किस तरीके का परफॉर्म कर रहा है, किस तरीके का खास करके इसके अंदर कैमरा देखने को मिलता है, वो चीज़ यहाँ पे तगड़ी वाली निकल के आती है। और इसको फुल टू कंपेयर करा है आपके लिए ए टू जेड सब चीज़ आज की चलो वीडियो में आपको बताता हूँ कि कौन सा किस मामले में आपको ज़्यादा बेटर मिल जाएगा। सबसे पहले बिल्ड और डिजाइन की बात कर लें तो बैक से देखो, एक तरफ प्लास्टिक है एक तरफ ग्लास है। कैन you guess किधर प्लास्टिक है किधर ग्लास है? अगर नहीं कर पाए हो तो बता देता हूँ, सैमसंग के अंदर बैक में आपको प्लास्टिक मिलती है, वीवो बैक में आपको यहाँ पे ग्लास देता है। वैसे ये आपकी पर्सनल प्रेफरेंस है भाई, बैक से दिखने में आपको कौन सा ज्यादा बेटर लग रहा है ये आप अपने हिसाब से ट्राई आउट कर लेना। वैसे यार मिडिल फ्रेम की बात करूंगा तो सैमसंग यहाँ पे फ्लैगशिप डिवाइस था ना, तो इसके अंदर आपको एल्यूमिनियम फ्रेम के साथ आता है, जहां पे वीवो के अंदर आपको प्लास्टिक बॉडी इसके अंदर देखने को मिलती है। लेकिन यार लुक हो गया, इन हैंड फील हो गया, दोनों ही अच्छी प्रीमियम वाली तगड़ी वाली फील आपको देते हुए मिलेंगे। एक चीज इतना मैं जरूर से कहूंगा कि यार सैमसंग काफी हैंडी फोन है। अगर आपको बड़ी स्क्रीन साइज वाला फोन नहीं चाहिए, एक चिंटू मिंटू वाला फोन चाहते हो, उधर सैमसंग आई थिंक बहुत ही इजीली आपके लिए पसंदीदा फोन हो जाएगा। लेकिन वीवो ने यहाँ पे अपने फोन को काफी स्लिम बनाया है, लंबा जरूर से है लेकिन स्लिम भी आपको मिलता है, तो in hand feel, weight balance वगैरह भी इसके अंदर काफी बेहतरीन आपको मिल जाएगा। बाकी आपके ऊपर छोड़ूंगा भाई, ज्यादा बड़ा चौड़ा फोन नहीं चाहिए तो सैमसंग को आप जरूर से चेकआउट कर सकते हो, वो भी एल्यूमिनियम फ्रेम के साथ। ये चीज काफी तगड़ी होती है। बैक में बस प्लास्टिक है और स्क्रैचेस वाली ये प्लास्टिक है, बहुत ही ईजिली लग जाएगा। बॉक्स के अंदर आपको कोई भी कवर वगैरह नहीं आता है, तो प्लीज यार कवर एक इसके साथ ही ऑर्डर कर लेना। जहां पे वीवो में बैक में ग्लास मिलता है लेकिन मैट फिनिश वाला है तो स्क्रैचेस वगैरह इतनी जल्दी विजिबल नहीं होंगे। इवन इन द बॉक्स इसमें कवर भी मिल जाता है, तो ये एक थोड़ा सा एडिशन पॉइंट आपको मिलेगा ना, जो कि मुझे लगता है वीवो यहाँ पे थोड़ा सा सेफर साइड में खेलता है। इवन आपको देखो वीवो में फ्रंट में स्क्रीन प्रोटेक्टर भी मिलता है, आ, अपने ये जो सैमसंग है इसमें कुछ भी नहीं मिलता। बॉक्स के अंदर तो भाई लिटरली कुछ नहीं मिलेगा, मतलब बैटरी भी इन्होंने लगा के दे दी, बड़ी बात है, क्योंकि चार्जर भी तो आपको बॉक्स के अंदर नहीं मिलता है, केबल मिल जाता है, वो एक थोड़ी सी चीज़ यहाँ पे आपको मिलेगी। तो अगर बैटरी की मैं बात कर लूँ, सैमसंग आपको 4600 एम एच की बैटरी देता है, जहाँ पे वीवो आपको 5000 एम एच की बैटरी दे देता है, इतना स्लिम होने के बाद भी। और बैटरी बैकअप के मामले में आपको ईजिली कहूँगा कि यार वीवो का ऑप्टिमाइजेशन तगड़ा निकल के आया है, सेवन आवर प्लस बहुत ही ईजिली चला जाता है। जहाँ पे यार सैमसंग ना थोड़ा सा हीट भी होता है, उसके बाद बैटरी इसकी डिग्रेड हो जाती है, फाइव आवर से साढ़े पाँच घंटे के अराउंड का ही बैटरी बैकअप मिला है। इवन सैमसंग चार्जिंग में भी बहुत स्लो है, ट्वेंटी फाइव वॉट की इसके अंदर चार्जिंग मिलती है, एक घंटा पच्चीस मिनट के अराउंड। अगर आपके पास चार्जर है उससे लग जाएगा इसको फुल चार्ज होने में, जहाँ पे वीवो में एट्टी वॉट की मिलती है, अराउंड फिफ्टी मिनट लगता है इसको फुल चार्ज होने में। लेकिन हाँ, सैमसंग के अंदर आपको वायरलेस चार्जिंग का फिफ्टीन वॉट का सपोर्ट मिलता है, तो ये एक थोड़ा सा वो जो एडिशनल फ्लैगशिप वाला फीचर है ना, वो आपको जरूर से यार सैमसंग के अंदर मिल जाएगा। इवन सैमसंग में I P की वाटर रेजिस्टेंट वाली रेटिंग है, पानी में डुबा दो उसको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ऐसा सैमसंग बोलता है। वैसे अपने रिस्क पे ही डुबाना। बाकी वीवो में I P fifty four की वो स्प्लैश रेजिस्टेंट वाली, वो डस्ट रेजिस्टेंट वाली आपको रेटिंग मिलती है। तो यहाँ पर भी आप देखोगे थोड़ी फ्लैगशिप वाली चीज़ सैमसंग यहाँ पे ज़्यादा बेटर करता हुआ मिलेगा। इवन एक और जगह ज़्यादा बेटर मिलेगा कि यार इसके अंदर dual speaker with Dolby Atmos के साथ आता है, लाउड भी होता है और जो क्लैरिटी है वो भी मैंने देखा है यार सैमसंग की आपको ज़्यादा बेटर मिल जाएगी। तो छोटे पैकेज में बड़े धमाके वाली ऑडियो निकल के आती है। वीवो वहाँ पे यार सिंगल स्पीकर के साथ आता है, लाउड भी ठीक है और क्वालिटी भी मैं कहूँगा एवरेज सी आपको यहाँ पे मिलती है। इवन जो वाइब्रेशन मोटर है या जो हैप्टिक्स वगैरह आप कहोगे वो भी आपको सैमसंग में ज़्यादा बेटर मिल जाएगी। इवन एनएफसी का भी सपोर्ट आपको यहाँ पे सैमसंग दे देता है। वैसे दोनों में से किसी में आप एसडी कार्ड स्लॉट नहीं लगा सकते, दोनों ही 5G smartphone है, 5G की कनेक्टिविटी दोनों में ही बेहतरीन आपको मिल जाएगी। लेकिन जहाँ पे थोड़े चेंजेस आते हैं ये है डिस्प्ले साइड में। सबसे पहले देखो एक तरफ कर्व डिस्प्ले मिलती है, दूसरी तरफ आपको फ्लैट वाली डिस्प्ले मिल जाएगी। बेजल्स वगैरह देखो, ऊपर देखो साइड में देखो, दोनों में ही पतले मिलते हैं, लेकिन बॉटम में चिन देखो सैमसंग में थोड़ा सा बड़ा मिल जाएगा, वीवो में उसके कंपैरिजन में छोटा मिलता है, तो ये एक थोड़ा सा प्लस पॉइंट आपको रहेगा। इवन अगर मैं डिस्प्ले क्वालिटी वाइज बात करूंगा, देखो वीवो में 1.5 के रेजोल्यूशन वाली डिस्प्ले मिलती है, जहां सैमसंग में आपको मिलती है फुल एच डी प्लस वाली 8 बिट का पैनल मिलेगा, जहां पे आपको वीवो में मिलता है 10 बिट का पैनल। तो ये थोड़ा सा आपको डिफरेंस जरूर से यहाँ पे मिलता है। इवन यार जैसे मैंने बताया वीवो की डिस्प्ले आपको थोड़ी सी बड़ी भी मिल जाएगी। दोनों में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, क्विकली अच्छे से वर्क करता हुआ मिलेगा, उधर मुझे ज्यादा कोई दिक्कत दोनों में से किसी में नहीं दी है। लेकिन अगर मैं कलर्स वगैरह की बात करूं, देखो एक चीज तो है कि यार वीवो के अंदर अगर आप 4K HDR video देखने जाओगे थोड़ी सी वो कभी-कभी लैग होती है, जहां पे यार सैमसंग के अंदर वो स्मूथली चलती है। ये चीज मैंने कभी-कभी नोटिस करी है। अगर कलर्स वगैरह की यहाँ पे मैं बात करूंगा तो ट्यूनिंग के मामले में दोनों के यार जो एमोलेड डिस्प्ले की क्वालिटी है, डीप्स ब्लैक्स हैं, काफी बेहतरीन निकल के आते हैं, कलर्स वगैरह को बहुत बेहतरीन प्रोड्यूस करता है। लेकिन, लेकिन कभी-कभी मैंने देखा है कि सैमसंग थोड़े से सैचुरेटेड साइड में कलर निकालता है, तो हल्के से पॉप वाले कलर मुझे यार सैमसंग में यहाँ पे महसूस हुए हैं एज कंपेयर टू वीवो। वैसे यार दोनों के यार डीप्स ब्लैक्स काफी सही मिलते हैं, व्यूइंग एंगल काफी सही मिल जाएगा और दोनों में एचडीआर वीडियो आप एंजॉय कर पाओगे, चाहे वो नेटफ्लिक्स के अंदर ही क्यों ना करना हो। शार्पनेस मुझे यार थोड़ी सी ज्यादा बेटर वीवो के अंदर मिली है, 1.5 के रेजोल्यूशन है तो थोड़ा सा वो बेटर मिलता है। बाकी 120 हर्ट्ज तो देखो दोनों में ही आपको सिमिलर सा मिल जाएगा, उधर कोई डिफरेंस नहीं है। लेकिन हाँ यार सैमसंग में आपको गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन मिलती है, तो ये थोड़ी सी तगड़ी चीज हो जाती है, जहाँ पे वीवो में स्कॉट सेंसेशन अल्फा ग्लास वाली प्रोटेक्शन मिलेगी, तो ये थोड़ा सा तगड़ा तगड़ा आई थिंक यहाँ पे यार सैमसंग इसके कम वीवो के कंपैरिजन में यहाँ पे हो जाता है। लेकिन बाकी अगर आप पीक ब्राइटनेस की बात करोगे तो सैमसंग 1200 निट्स की देता है, जहां पे यार वीवो आपको 2800 निट्स की देगा, तो वीवो ज्यादा ब्राइटर भी आपको यहाँ पे फील होगा इजीली आउटडोर के अंदर भी और इंडोर में भी मैंने देखा है यहाँ वीवो ज्यादा ब्राइटर फील हो जाता है। उसी तरीके से मुझे बहुत खुशी होगी, मेरा दिल भी बहुत ब्राइटर ब्राइटर हो जाएगा अगर आप वो लाइक वाला बटन दबा के यार सब्सक्राइब वाला बटन भी दबाओगे ना, तो दिल को बहुत ही ब्राइटर ब्राइटर खुशी मिल जाएगी, जरूर से दबा देना। और अगर हम बात करें यहाँ पे यार परफॉर्मेंस की, देखो एक चीज तो जरूर से है, स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट सैमसंग में मिलता है, ये जो थोड़ा तगड़ा फ्लैगशिप वाला प्रोसेसर था, जहां पे यार वीवो में स्नैपड्रैगन का सेवन जेन थ्री वाला प्रोसेसर मिलेगा।
एक चीज़ बता दूं आपको यार, देखो UFS 3.1 की स्टोरेज सैमसंग में मिलती है, UFS 2.2 की आपको मिल जाएगी वीवो में, लेकिन रीड एंड राइट स्पीड देखोगे दोनों की ही सिमिलर आती है। लेकिन अगर आपको मैं ऑन पेपर स्कोर दिखाऊं, एंटूटू देखो दोनों को ऑलमोस्ट सिमिलर मिलेगा, लेकिन गीक बेंच में देखोगे तो यहाँ पे यार सिंगल वाला जो है वो आपको सैमसंग में ज़्यादा बेटर मिलता है। वैसे अगर आप सीपीयू थ्रॉटलिंग भी देखोगे दोनों एकदम नेक टू नेक परफॉर्म करते हुए आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो इतना तो जरूर है ऑन पेपर स्कोर्स वगैरह में बहुत तगड़ा वाला डिफरेंस आपको नहीं पता चलेगा। स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट और एक चीज़ के लिए ज़रूर से ज़्यादा मशहूर था वो था यार हीटिंग वाली, तो उसकी भी बात आगे मैं करूंगा। वैसे अगर आप डे टू डे यूजेस में जाओगे तो विदाउट एनी डाउट आपको मैं यहाँ पर दिखा सकता हूँ, देख लो यार ईजिली कि यार सैमसंग बीट कर देता है यहाँ पे वीवो को। एनिमेशन वगैरह तो ऑफकोर्स यार सैमसंग के वन यूआई के ज़्यादा स्मूदर मिल ही जाते हैं। इवन मैंने यहाँ पे मल्टीटास्किंग भी करके देखी यार, दोनों ही अच्छे से परफॉर्म कर रहे थे। लेकिन जब ऐप ओपनिंग में मैं गया ना तो ईजिली दिख रहा था कि यार Samsung most of the time सारे एप्लीकेशन को फास्टर यहाँ पे ओपन कर रहा है और ईजिली यार दोनों का मेमोरी मैनेजमेंट भी बहुत ही अच्छी तरीके से वर्क करता हुआ मिला। अब देखो मल्टीटास्किंग के अंदर भी दोनों में से किसी में कोई दिक्कत मुझे नहीं मिली है, अच्छे से परफॉर्म कर रहे हैं। बस इतना मुझे फील ज़रूर से हुआ है कि डे टू डे यूज़ के अंदर सैमसंग आई थिंक थोड़ा ज़्यादा बेटर स्मूदर जो टास्क है ना उसको यहाँ पे हैंडल कर ले रहा है। इवन अगर आप हैवी टास्क के अंदर भी जाओगे, मतलब काइन मास्टर के अंदर मैंने एडिटिंग करके देखी, यहाँ पर भी देखो सैमसंग स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के साथ फास्टर आगे चला जाता है। लेकिन एक चीज़ ज़रूर से मैं आपको बता दूं कि यार सैमसंग के अंदर बाय डिफॉल्ट आपको फोर के वाली एडिटिंग अनलॉक काइन मास्टर के अंदर नहीं मिलती है, वो वीवो के अंदर मिल जाएगी। लेकिन यार फास्टर एडिटिंग आपके लिए यहाँ पे सैमसंग करा देगा क्योंकि इसका सीपीयू ज़्यादा बेटर मिल जाता है एज कंपेयर टू वीवो, तो इधर भी आपको थोड़ा सा डिफरेंस मिलेगा। लेकिन अगर आप पूछो कि गेमिंग में कौन सा ज़्यादा बेटर आता है, देखो एक चीज़ मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश करूँ कि जो स्नैपड्रैगन का ट्रिपल एट वाला एडिशन था, अभी मैंने जब जितने भी परफॉर्म करे इसके अंदर टेस्ट रन करा, एक चीज़ तो थोड़ी सी क्लियर हुई है कि यार सैमसंग का ना पाँच चार डिग्री ज़्यादा हीटअप हो जाता है एज़ कंपेयर टू वीवो, एकदम वार्म भी यहाँ पे ये फील होने लगता है। तो गेमिंग में भी सिमिलर चीज़ अगर मैं आपको बताऊं, एक्सट्रीम सेटिंग वैसे दोनों में ही अनलॉक मिल जाती है, 90 FPS का ऑप्शन दोनों में से किसी में नहीं मिलेगा, BGMI की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ। और दोनों में जब मैंने गेमिंग करी स्मूदर गेमिंग हो रही थी, इवन वीवो भी अच्छे से गेमिंग को हैंडल कर रहा है, सैमसंग भी अच्छे से गेमिंग को हैंडल कर रहा है, ज़्यादा कोई दिक्कत है दोनों में से नहीं दे रहा है। फ्रेम ड्रॉप भी हल्के फुल्के दोनों ही दे रहे हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद जैसे आपने 20 या 25 मिनट की गेमिंग कर ली, उसके बाद जो है सैमसंग अपना थोड़ा वार्म होने लगता है, तो अपनी जो परफॉर्मेंस है उसको यहाँ पे ये ड्रॉप करने लगता है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा ज़्यादा महसूस हो जाएगी। इवन अगर आप डोर में वगैरह में आप वीडियो या कैमराज वगैरह भी चलाते हो तो भी आपको ये हीटिंग थोड़ी सी फील होने लगेगी, जहाँ पे वीवो उस कंडीशन में एकदम मक्खन की तरह कूलर रहता है। और यहाँ पे गेमिंग के लिए भी मैं कहूँगा ना लॉन्गर अगर आप गेमिंग वगैरह करते हो तो वीवो थोड़ी सी बेटर करा देगा। वैसे यार कर्व डिस्प्ले है तो गेमिंग के लिए तो मुझे इतना ज़्यादा पसंद नहीं है, लेकिन यस अब जितना मैंने परफॉर्म करा है लॉन्गर गेमिंग के लिए मुझे यार वीवो ज़्यादा बेटर लगा है। बाकी आपकी चॉइस है यार, अगर आप ज़्यादा गेमिंग वगैरह नहीं करते हो तो यार सैमसंग भी आपके लिए काम यहाँ पे बिल्कुल चला देगा। इवन एक और अच्छी चीज़ ये है कि यार दोनों में जो एंड्रॉइड अपडेट वगैरह का सपोर्ट है वो भी काफ़ी तगड़ा मिल जाता है। सैमसंग एंड्रॉइड 12 के साथ आया था, अब 13 का मिल चुका है, 14 का भी मिल चुका है। आई थिंक 15 और 16 का ही और मिलना बाकी है। जहाँ पे यार वीवो है एंड्रॉइड 14 के साथ आया था, 15, 16, 17 तक का इसके अंदर अपडेट मिलेगा, तो एक अपडेट जरूर से इसके अंदर ज़्यादा मिल जाता है। वैसे फिलहाल वीवो के अंदर आपको हॉट ऐप्स या हॉट गेम्स नहीं मिलते हैं, तो एक अच्छी चीज़ है। दोनों के अंदर या मैं कहूँगा समान मात्रा में आपको ब्लोटवेयर वगैरह भी मिल जाएंगे, दोनों में ही ब्लोटवेयर वगैरह को फिलहाल आप डिलीट कर सकते हो। लेकिन आप वीवो के वी स्टोर वगैरह के नोटिफिकेशन वगैरह आते हैं, आप उसको ज़रूर से टर्न ऑफ कर देना, तो ज़्यादा और मतलब शांति रहेगी आपके फ़ोन के अंदर, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। अच्छी चीज़ ये है दोनों के अंदर आप जो कॉल रिकॉर्डिंग है चुपके से कर सकते हो। सैमसंग का अलग डायलर है, वीवो का अलग डायलर है, तो स्मूथली कॉल रिकॉर्डिंग भी हो जाती है। अब यूआई की बात रही तो यार देख लो, दिखने में आपको जो ज़्यादा बेटर लग रही है वो तो चीज़ आप एक तरीके से देख सकते हो। कस्टमाइजेशन चाहे लॉक स्क्रीन का हो, हाइड करना हो ऐप को, या आपको डुअल ऐप वगैरह बनाना हो, दोनों में ही वो ऑप्शन मिल जाते हैं। तो यार यूआई वाइज आई थिंक दोनों ही बहुत ही ज़्यादा सही रहते हैं। आई थिंक हाँ सैमसंग के अंदर थोड़े और कस्टमाइजेशन ज़्यादा बेटर मिल जाएंगे as compare to Vivo. Even animation वगैरह भी देखा है मैंने, सैमसंग के अंदर थोड़े ज़्यादा स्मूदर भी आते हैं। तो यूआई भाई आप चूज़ कर सकते हो कौन सा आपको ज़्यादा बेटर लग रही है, उस हिसाब से जा सकते हो। बग्स वगैरह दोनों में ही अभी मुझे इतने ज़्यादा फेस नहीं हुए, रेगुलर अपडेट्स भी दोनों में मिल जाती है और फीचर्स भी ऑलमोस्ट सिमिलर मिलेंगे। इन दी एंड अगर हम बात करें कैमरास की, जो कि यार मेन इंपॉर्टेंट हाईलाइट पॉइंट है, जो कि आप जानना चाहते हो किसमें कौन सा बेटर मिलता है। अब देखो मेन सेंसर सैमसंग के अंदर आपको मिल जाएगा 12 मेगापिक्सल का ओआईएस के साथ, 8 मेगापिक्सल का 3x telephoto and 12 megapixel का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाएगा। जहां पे वीवो में आपको मिलता है 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर, 50 मेगापिक्सल का ultra wide camera. Even selfie camera भी यार वीवो में 50 मेगापिक्सल का मिल जाता है, जहां पे आपको सैमसंग में 32 मेगापिक्सल का मिलेगा। वैसे बैक कैमरा से वीवो में 4K 30 FPS तक और सैमसंग में 4K 60 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो।
ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे आप वीडियो रिकॉर्डिंग सैंपल देख सकते हो, 4K में हो रहा है, किस तरीके का हो रहा है एक बार जरूर से देख के बताना। सन मेरे यहाँ पे पड़ रहा है तो एक्सपोजर किसमें मेंटेन हो रहा है ये जरूर से बताओ। इधर हम थोड़ा सा घूमते हैं, सन अब मेरे बैकग्राउंड में है, तो यहाँ पे आप देख के बता सकते हो कि किस तरीके का जो एक्सपोजर मेंटेन है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। इवन मुझे देख के बताओ यार ऑडियो क्वालिटी, मतलब सुन के बताओ ऑडियो क्वालिटी किसमें ज़्यादा बेटर लग रही है। एक बार मैं कहूँगा कैमरामैन से आओ फटाफट दौड़ने वाला टेस्ट भी देखते हैं कि स्टेबलाइजेशन किसमें बेटर मिल जाती है। आ जाओ। तो कैमरामैन हमारे रह गए पीछे, लेकिन अब जरूर से बताओ ऑडियो क्वालिटी किसमें बेटर आ रही है। वैसे स्टेबलाइजेशन किसमें आपको यहाँ पे बेटर लगी है, फेस को कौन बेटर तरीके से एक्सपोजर मेंटेन कर पाया है, जरूर से कमेंट सेक्शन में बताना। जय श्री राम।
और मैं सीरियसली बताऊंगा क्या तगड़ी वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ पे यार सैमसंग करता है। मतलब कलर्स वगैरह खास करके मैंने देखे हैं बहुत अच्छे से मैनेज करता है, साथ साथ जो एचडीआर है उसको भी बहुत बेटर तरीके से मैनेज करता है। टक्कर वाला मुकाबला मेरे हिसाब से जरूर से देता है। इवन दोनों के अंदर एक अच्छा फीचर ये आता है ना कि आप बैक और फ्रंट कैमरा से दोनों से रिकॉर्डिंग साइमल्टेनियसली कर सकते हो। लेकिन हाँ, वीवो में ये चीज़ 1080p तक लिमिटेड है, जहां पे यार सैमसंग 4K 60 FPS के अंदर दे देता है।
और आप यहाँ पे ये भी देख सकते हो कि यार देखो सैमसंग हो गया या वीवो हो गया, दोनों में एक ऑप्शन मिलता है जिसमें आप शिफ्ट कर सकते हो फ्रंट, जैसे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ करते करते शिफ्ट कर सकते हो आप बैक कैमरा में। देखो वन टू थ्री, ये देखो दोनों में यहाँ पे ये शिफ्ट हो गई है बैक कैमरा के अंदर। और से यार वीडियो रिकॉर्डिंग में तगड़ा क्या लगता है यहाँ पे सैमसंग। लेकिन आ, लेकिन दोनों में जो एक बड़ी चीज़ है ना कि यार वीवो जो है सिर्फ 1080p 30 FPS में ये ऑप्शन देता है। On the other end Samsung हमारा देता है भाई फोर देता है भाई फोर के सिक्सटी एफ में ऑप्शन, फ्रंट और बैक दोनों में आप ये चीज कर सकते हो। तो ये चीज यार सैमसंग की बहुत ही ज्यादा तगड़ी होती है। ये डिटेल्स वगैरह भी यार सैमसंग में ऑफकोर्स बेटर निकल के आएगी। और फोर के के अंदर देखो सैमसंग की स्टेप, आ जाओ लेट्स सी, ये देखो वैसे स्टेबलाइजेशन भी यार सैमसंग ने 4K में अच्छी दी हुई है। अब वीवो में 1080p है तो ऑफकोर्स अच्छी होगी, लेकिन यार बैक मैनेजमेंट देखो यार तगड़ा कैमरा वीडियो रिकॉर्डिंग में आई थिंक यहाँ पे सैमसंग प्रोवाइड करता है।
और यहाँ पर भी मेरे हिसाब से बहुत ही तगड़ा वाला काम करता हुआ आपको मिलेगा। वैसे फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों में 4K वीडियो रिकॉर्डिंग हो जाती है, लेकिन वही है कि ये सैमसंग आपको 60 FPS तक देता है, वीवो आपको 30 FPS तक ही देगा।
ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे आप देख सकते हो front selfie video recording, 4K video recording यहाँ पे यार अपना वीवो कर लेता है। तो इस तरीके का आपको यहाँ पे मिल जाएगा। एक 1080p भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। बाकी फेस में एक्सपोजर जरूर से बताओ मेरे को कौन ज़्यादा बेटर मेंटेन कर रहा है। जब यहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट एकदम मेरे चेहरे पे पड़ी है, किसमें आपको ज़्यादा बेटर लग रहा है? वैसे अगर मैं बैकग्राउंड में सन को लेके आऊँ तो अब ज़रूर से मुझे बताओ यहाँ पे किसने ज़्यादा बेटर तरीके से एडजस्ट करा है आपके हिसाब से, कौन आपकी जो वॉइस है आपके हिसाब से जिसमें बेटर लग रही है आपको, वो भी यार मुझे ज़रूर से एक बार कमेंट करके बताना। एक बार मैं जल्दी से दौड़ के देखता हूँ कि किसमें जो स्टेबलाइजेशन है 4K में ज़्यादा बेटर मिलती है। आ जाओ। <laughs> ओके गाइस, तो यहाँ पे ये देख सकते हो 4K स्टेबलाइजेशन। जरूर से do tell me in the comment section किसमें आपको ज़्यादा बेटर लगी है।
और यहाँ पर भी यार सैमसंग वीडियो रिकॉर्डिंग के मामले में मैं कहूँगा ईजिली कमाल ढाई देता है यार, मस्त वीडियो रिकॉर्डिंग के मामले में मैं कहूँगा सैमसंग यहाँ पे निकल के आता है। लेकिन जब स्टिल इमेजेस की बात आती है, खास करके अगर मैं अल्ट्रा वाइड कैमरा की बात करूँ तो यहाँ पे ज़रूर से आप देखोगे जो कलर्स हैं, चाहे वो डिटेल्स ही क्यों ना हो, आपको यार बहुत बेटर तरीके से यहाँ पे यार वीवो मैनेज करता हुआ मिल जाएगा एज कंपेयर टू सैमसंग। लेकिन हाँ, यहाँ पे अगर आप देखो सैमसंग का जो अल्ट्रा वाइड कैमरा है वो ज़्यादा वाइडर फील्ड ऑफ व्यू को कैप्चर कर लेता है। दोनों के अंदर शेडोज वगैरह काफ़ी अच्छे से मेंटेन रहते हैं। इवन मैं कहूँगा कुछ कुछ सिचुएशन में यार सैमसंग भी बहुत बेटर तरीके से शेडोज वगैरह को यहाँ पे मेंटेन कर लेता है। ओवरऑल अगर देखा जाए बस डिटेल का फ़र्क है जो कि यार सैमसंग इतनी ज़्यादा नहीं निकाल पाता है। वैसे कलर्स वगैरह के मामले में सैमसंग भी बहुत बेटर वर्क कर लेता है एज़ कंपेयर टू वीवो। यार एकदम सरप्राइजिंग वाला रिजल्ट निकल के आया है। लेकिन अगर हम बात करें मेन कैमरा सेंसर की, 12 मेगापिक्सल वर्सेस 50 मेगापिक्सल, कौन किस मामले में ज़्यादा बेटर है? एक चीज़ आप ज़रूर से नोटिस कर पाओगे कि यार वीवो आपको थोड़ा सा सैचुरेटेड साइड में ज़रूर सा फील होता हुआ यहाँ पे मिलेगा। वैसे नॉर्मल इमेजेस वगैरह देखोगे तो दोनों की यार जो डिटेल्स वगैरह है काफ़ी अच्छी यहाँ पे निकल के आती है। वीवो की स्किन ट्यून थोड़ी सी ऐसी लगती है कि हाँ आपको यहाँ पे थोड़ा सा फिल्टर लगाया है, थोड़ा सा पॉप किया है। इवन डिटेल्स वगैरह के मामले में मैं आपको कहूँगा ना कि वीवो की जो डिटेल्स है वो काफ़ी ज़्यादा बेटर निकल के आती है। अब देखो दोनों में ही कुछ सिचुएशन में मैंने देखा है किसी में एचडीआर कभी सही से वर्क कर लेता है, कभी सही से वर्क नहीं करता है। ये दोनों के साथ थोड़ा थोड़ा सा इशू यहाँ पे रहेगा। वैसे अगर आप इस स्काई का कलर देखोगे वो भी दोनों में ही एकदम अलग अलग रहता है, लेकिन ओवरऑल दोनों की इमेजेस दिखने में बहुत ही ज़्यादा बेटर लगती है। बाकी लो लाइट के अंदर दोनों में डिटेल्स वगैरह भी काफ़ी अच्छी मात्रा में निकल के आती है। देखो इतना ज़रूर से यार कि दोनों की ट्यूनिंग में थोड़ा बहुत फर्क मिलेगा, लेकिन डिटेल्स वगैरह मुझे यार वीवो की ज़्यादा बेटर लगी है। और कुछ कुछ सिचुएशन में अगर आप देखो दोनों में ही एचडीआर कभी कभी सही से वर्क नहीं करता है। दोनों का यार जो मुकाबला है बहुत ही ईजिली एकदम ऐसे टक्कर वाला है। ये तो ऐसे है ना कंफ्यूजन वाला है कि एक 19 हो जाता है, एक 20 हो जाता है, बस इतना सा फर्क आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। दोनों के कैमरा जो है बहुत ही तगड़े मेरे हिसाब से यहाँ पे निकल के आए हैं, खास करके जो बैक में मेन कैमरा सेंसर आपको मिलता है। अब एक अच्छी चीज़ ये है कि सैमसंग में आपको यार ये थ्री एक्स टेलीफोटो कैमरा भी मिलेगा, ये चीज़ आपको वीवो बिल्कुल भी प्रोवाइड नहीं करता है। लेकिन वीवो इन सेंसर टू एक्स जूम जरूर से देता है, लेकिन यार वो लो लाइट के अंदर इतना ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं रहता है, जहाँ पे यार सैमसंग जो है लो लाइट के अंदर अगर आप two X zoom three X zoom वाले शॉट्स वगैरह क्लिक करोगे तो ज़्यादा बेटर डिटेल्स वगैरह के साथ आप देखो इमेजेस यहाँ पे कैप्चर कर लेता है। लेकिन ज़रूर से एक अपर हैंड आपको सैमसंग में मिलेगा कि थ्री एक्स आप यहाँ पे जूम शॉट्स वगैरह क्लिक कर सकते हो, ये चीज़ थोड़ी सी ज़्यादा मज़ेदार लगती है। वैसे जब मैं बात करूँ यार सेल्फी कैमरा की, तो यहाँ पे भी देखो एक चीज़ तो ज़रूर से है कि वीवो जो डिटेल्स वगैरह की यहाँ पे मात्रा निकालता है ना 50 मेगापिक्सल के साथ, वो काफ़ी तगड़ी यहाँ पे निकल के आती है। इवन लो लाइट के अंदर भी ये मैंने चेकआउट करा है कि यार डिटेल्स वगैरह बहुत ही अच्छी है, लेकिन ऐसा नहीं है कि यार सैमसंग की डिटेल आपको नहीं मिलेगी, सैमसंग में डिटेल भी यहाँ पे तगड़ी मिल जाती है। अब एक चीज़ ये भी है कि यार वीवो पता नहीं क्यों यार जो सेल्फी कैमरा में जाओ ना थोड़ी कॉन्ट्रास्ट या ट्यून में ज़्यादा यहाँ पे पिक्चर्स वगैरह क्लिक करता है, जो कि यार बैक कैमरा में इतना नहीं रहता है, लेकिन हाँ फ्रंट कैमरा में आपको ज़रूर से देखने को मिलेगा। इवन फ्रंट कैमरा में कुछ कुछ सिचुएशन में अगर आप चेकआउट करोगे ना तो जो एचडीआर मैनेजमेंट है वो भी यार सैमसंग का ज़्यादा कंसिस्टेंट मिलता है। बट आई थिंक यार वीवो को भी यार फ्रंट सेल्फी कैमरा के अंदर थोड़ी ट्यूनिंग को और भी ज़्यादा बेटर करने की जरूरत है। कलर्स वगैरह जिस तरीके से बैक कैमरा से आ रहे हैं ना उस तरीके से फ्रंट सेल्फी कैमरा से बिल्कुल नहीं निकल के आ रहे हैं। अपोजिट यहाँ पे हो जा रहा है, थोड़ी सी डार्कर टोन, थोड़ी सी कॉन्ट्रास्टियर ट्यून, और एचडीआर भी कभी सही से वर्क नहीं कर रहा है। उस मामले में सैमसंग काफ़ी ज़्यादा बेटर मेरे हिसाब से निकल के आता है। एक तो चीज़ ज़रूर से यहाँ पे मैं क्लियर कट कहूँगा कि यार सैमसंग फिलहाल अगर आप वीडियो के लिए फ़ोन लेना चाहते हो ज़रूर से आप इसको ग्रैब कर सकते हो, क्योंकि वीडियो रिकॉर्डिंग के मामले में एक नंबर का मुझे यहाँ पे लगा है। कैमरा में ज़रूर आपको उन्नीस बीस का ही ज़्यादा से ज़्यादा फ़र्क मिलता है, लेकिन सैमसंग ऑफकोर्स थोड़ा सा पुराना हो गया है तो सपोर्ट इतना ज़्यादा आपको लॉन्गर टर्म के लिए नहीं मिलेगा। इवन यार मुझे अच्छी चीज़ नहीं लगती जब ये हीट होता है ना उस टाइम पे थोड़ी मुसीबतें ज़्यादा होने लगती है। देखो हीट से सब चीज़ यहाँ पे होती है, मतलब अगर आपका डिवाइस एक बार हीट कर गया तो लैग भी करने लगेगा, बैटरी को भी ज़्यादा ये ड्रेन देगा, आपका हीट भी होगा तो यार डिस्प्ले भी डिम हो जाएगी, तो वो सब चीज़ों से बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। देखो अगर आप एकदम हैवी या एकदम तगड़े वाले यूज़र नहीं हो नॉर्मल यूज़ अगर आप ज़्यादा करते हो तो उसके लिए तो ये सैमसंग को मैं रिकमेंड कर सकता हूँ, लेकिन अगर आप हैवी यूज़ ज़्यादा करते हो ना तो यार वहाँ पर मैं आपको सैमसंग इतना रिकमेंड नहीं करूँगा, जहाँ पे वीवो की यार बैटरी भी बड़ी आपको मिलेगी, चार्जिंग भी बड़ी मिलेगी, डिस्प्ले भी बड़ी मिलेगी, कैमरा की भी पिक्चर क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे निकल के आती है। तो भाई इन दी एंड डिसीजन आपका है, बता दिया मैंने कौन सा किस मामले में बेटर मिलता है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर से कर देना, शेयर कर देना दोस्तों के साथ। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.